देखिए, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने अपने ओनली ऑन मोबाइल फ़ोन के प्रयोग से यहाँ पर एक स्टूडेंट का रिजल्ट यहाँ पर निकाला है। एंड अगर आप भी चाहते हो कि क्लास 5वीं और 8वीं का रिजल्ट आप अपने मोबाइल फ़ोन से निकाल पाओ तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। टोटल प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में बता दूंगा एंड आसानी से जो आपका रिजल्ट है उसे आप फाइंड कर पाओगे। तो देखिए, ये रिजल्ट मैंने अपने मोबाइल फ़ोन से निकाला है। Result score card class fifth and eighth, यहाँ पर समग्र आईडी और कैप्चा फिलअप किए थे। टोटल प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा कि किस प्रकार से आपको आपका रिजल्ट देखना है। देखिए, इससे पहले मैं आपको मार्कशीट बता दूँ, यहाँ पर स्टूडेंट का नाम दिया है, सभी चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं। एंड यहाँ पर आप देखिए, ये है मार्कशीट, इसमें विषय दिए गए हैं एंड ये सभी विषय आपकी लिखी हैं। पूर्णांक आपके हंड्रेड थे, जिसमें से कितने मार्क्स आए हैं, प्रोजेक्ट के कितने मिले हैं, लिखित कितने मिले हैं, ये सभी चीज़ें दी गई हैं और टोटल दोनों का योग भी यहाँ पर लिखा है। तो कुछ इस प्रकार से यहाँ पर आपको सभी चीज़ें दी गई हैं। अगर आप भी आपका रिजल्ट देखना चाहते हैं ओनली ऑन आपके मोबाइल फ़ोन से, तो वह प्रोसेस मैं आपको बता रहा हूँ, ध्यान से देखिए एंड आप आसानी से आपके रिजल्ट को निकाल पाओगे। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने गूगल ओपन किया है। सिंपल से आप भी अपने मोबाइल में गूगल या क्रोम कुछ भी ओपन कर सकते हैं। एंड यहाँ पर आपको सर्च बॉक्स दिखाई देगा, तो इसमें आपको सिंपल से क्लिक कर देना है। इसके बाद आप सर्च करोगे R S K M P dot in, ये लिखेगा। इसके बाद लिखेगा बोर्ड एग्ज़ाम। देखिए R S K M P dot in board exam लिखकर आप सिंपल से सर्च करिएगा। एंड इसके बाद देखिए कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आएगा। तो थोड़ा सा स्क्रॉल करिएगा, इस प्रकार की वेबसाइट आपके सामने आ जाएगी। ये देख सकते हैं result score card class fifth and eighth राज्य शिक्षा केंद्र। देखिए, और किसी वेबसाइट पर आपको क्लिक नहीं करना है, इसी वेबसाइट पर आप क्लिक करिएगा। ये ऑफिशियल वेबसाइट है W W W dot R S K M P dot in student result. तो इस पर आप क्लिक करेंगे, हाँ, थोड़ी सी प्रोसेस होगी। एंड इसके बाद देख सकते हैं इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आएगा। Result score card class fifth and eighth. यहाँ पर आपसे समग्र आईडी डालने को बोला जाएगा एंड नीचे आपको फिलअप करना है कैप्चा। एंड इसके बाद देख सकते हैं सिंपल से आपको यहाँ पर समग्र आईडी के नंबर डाल देने हैं एंड नीचे आप कैप्चा फिलअप कर दीजिएगा। आ, ये देखिए जो आपको नीचे कुछ आ, रेड कलर में जो आपको वर्ड्स दिख रहे हैं, अगर ये कैपिटल लेटर में हो तो कैपिटल में डालिएगा, स्मॉल लेटर में हो तो स्मॉल में। यहाँ पर आप देख सकते हैं A eight D one two one, ये कैप्चा आपको यहाँ पर डालना होगा। ये डालने के बाद सिंपल से जो शो आपको दिखाई दे रहा है इस पर आप क्लिक कर लीजिएगा। एंड देखिए ये जो समग्र आईडी के नंबर है यह मैंने यहाँ पर बिलर, ब्लर किए हैं सुरक्षा कारणों की वजह से। आपके जो भी रोल नंबर है, समग्र आईडी के नंबर है, वह आप यहाँ पर डाल लीजिएगा। नीचे जो कैप्चा दिया है वह आप फिलअप करिएगा। इसके बाद कर दीजिएगा शो पर क्लिक और देखिए कुछ इस प्रकार से जो आपका जो रिजल्ट है वह आपके सामने आ जाएगा। देखिए मैं आपको अभी बताता हूँ किस प्रकार से जो आपका रिजल्ट है वह आप देखोगे।
हाँ, ये सभी चीज़ें हमने फिलअप की। इसके बाद शो पर क्लिक किया एंड देख सकते हैं जो आपका रिजल्ट है यहाँ पर आपका नेम, समग्र ID number, student name, father name, mother name सभी चीज़ें यहाँ पर आपकी आ जाएंगी। डेट ऑफ बर्थ दिया है, मीडियम कौन सा है, हिंदी इंग्लिश मीडियम वह भी यहाँ पर लिखा रहेगा। साथ ही साथ आ, कितने आपके मार्क्स आए हैं वह सभी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। देखिए कुछ इस प्रकार से यहाँ पर आपकी सभी चीज़ें रहेंगी। यहाँ पर स्कूल नेम, समग्र आईडी वगैरह दी हैं, स्टूडेंट नेम दिया है, father name, mother name, date of birth. तो इस कुछ इस प्रकार से जो आपका रिजल्ट है वह आप यहाँ पर निकाल सकते हो। एंड नीचे देखिए सभी आपके जो मार्क्स हैं वह भी आपको यहाँ पर शो हो जाएंगे। तो इस प्रकार से आप सिंपल से जो आपका रिजल्ट है क्लास 5th और class 8 के लिए उसे आप निकाल सकते हैं। एंड वेबसाइट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा, तो लिंक पर क्लिक कर भी आप सिंपल से वेबसाइट पर जाकर आपका रिजल्ट चेक कर सकते हैं।